नमस्कार। विषय हिंदी में व्याकरण विभाग हम आज शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें आपका टॉपिक है उपसर्ग और प्रत्यय। प्रथम टॉपिक अपना prefix यानी कि उपसर्ग रहेगा, जिसकी व्याख्या समझे। शब्दों के वे अर्थवान लघुतम अंश जो शब्दों के शुरू में लगकर नए नए शब्दों की रचनाएँ करते हैं, जिन्हें हम उपसर्ग कहते हैं, वो शब्द उपसर्ग कहलाते हैं। उदाहरण तो उदाहरण में हम समझेंगे कि पहले उपसर्ग प्लस मूल शब्द इक्वल टू बनने वाला शब्द या तो नया शब्द। देखिए उदाहरण, वी प्लस शेष इक्वल टू विशेष। तो वी जो है वो उपसर्ग प्लस शेष यानी कि मूल शब्द, विशेष यानी कि बनने वाला शब्द। नेक्स्ट, आ प्लस जन्म इक्वल टू आजन्म, यानी कि फिर से वही रिपीट, आ उपसर्ग, जन्म मूल शब्द, आजन्म नया शब्द। नेक्स्ट, स उपसर्ग, पूत मूल शब्द इक्वल टू सपूत नया शब्द। नेक्स्ट, प्र उपसर्ग, हार मूल शब्द, प्रहार नया शब्द यानी कि बनने वाला शब्द। तो इस तरह से हमने उपसर्ग के उदाहरण देखे। इसके अलावा भी स्टूडेंट्स बहुत सारे उपसर्ग होते हैं जो हम यहाँ पर देख रहे हैं, इनसे बहुत सारे शब्द बन सकते हैं। तो आशा रखती हूँ आपको उपसर्ग समझ में आया होगा। नेक्स्ट टॉपिक पे हम जाते हैं, प्रत्यय यानी कि सफिक्स। उसकी व्याख्या देखें। जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं उन्हें प्रत्यय कहते हैं यानी कि सफिक्स कहते हैं। एग्जाम्पल्स यानी कि उदाहरण देखें। सेम वही जैसे उपसर्ग हमने समझा, प्रत्यय प्लस मूल शब्द इक्वल टू नया शब्द, बनने वाला शब्द। तो देखें, ता प्लस सुंदर, सुंदर ता, ता प्रत्यय, सुंदर मूल शब्द, सुंदरता नया शब्द। नेक्स्ट, दार प्लस ईमान इक्वल टू ईमानदार, दार प्रत्यय, ईमान मूल शब्द, ईमानदार बनने वाला शब्द। त्व प्लस मनुष्य इक्वल टू मनुष्यत्व, त्व प्रत्यय, मनुष्य मूल शब्द, मनुष्यत्व नया शब्द। ईय प्लस राष्ट्र इक्वल टू राष्ट्रीय, यानी कि ईय प्रत्यय, राष्ट्र मूल शब्द, राष्ट्रीय नया शब्द। जैसे हमने उदाहरणों को देखा, इसके अलावा और अन्य बहुत सारे प्रत्यय हमारे पास मौजूद हैं जिन्हें हम देखेंगे और इससे अलग-अलग शब्दों को बनाने का प्रयास करेंगे। तो स्टूडेंट्स, सफिक्स एंड prefix यानी कि प्रत्यय और उपसर्ग, उपसर्ग या प्रत्यय हमने आज समझा। गृह कार्य वर्कशीट कहते हैं जिसे आप।
उन्हें आपको अपनी नोटबुक में लिखना होगा। उपसर्ग और प्रत्यय पहचानिए, इस तरह का प्रश्न आपको एग्जाम में आ सकता है। तो नीचे दी गई वर्कशीट आपको अच्छे से देखनी होगी और उसे सॉल्व करनी होगी। अपनी नोटबुक में सॉल्यूशन के साथ इसे नोट करके आपको रखना होगा ताकि एग्जाम में आपको अगर यह क्वेश्चन आता है तो आप अच्छे से सॉल्व कर पाएँ। आशा रखती हूँ आपको ग्रामर का ये छोटा सा टॉपिक समझ में आया होगा। सालों से हम प्रत्यय और उपसर्ग पढ़ते आ रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर संक्षिप्त में हमने इसे देखा। Thank you.